हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? मैं आगे हूँ और एक नए वीडियो के साथ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको BGMI और PUBG मोबाइल के सारे वेरिएंट्स के 2.3 update की RELEASE DATE बताऊंगा। तो आप बस इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहे, कुछ भी स्किप मत करें। उससे पहले दोस्तों, अगर आप मेरी चैनल पे पहली बार आए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार आप जल्द से चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल से भी ऑल पर सेट कर दे और ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए एक वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो सबसे पहले मैं आपको 2.3 update में हमें क्या क्या देखने को मिलने वाला है उसके बारे में बताता हूँ। तो 2.3 update में हमें एक न्यू मोड देखने को मिलने वाला है लिविक, नुसा और इरेंगल मैप के अंदर, जिसका नाम होने वाला है फुटबॉल कार्निवल। और जैसे हम मैच स्टार्ट करते हैं तो लॉबी में आप देख सकते हो ये ऐसे हमें देखने को मिलेगा। ये फुटबॉल से रिलेटेड है और आगे स्टैचू भी लगा है। तो बहुत ही जल्द फीफा वर्ल्ड कप आने वाला है, तो उसी के साथ उन्होंने कोलैबोरेशन किया है। और हमें क्वारी के जगह पर आप देख सकते हैं फुटबॉल कार्निवल नाम की ऐसी एक जगह दिखाई देगी। जब हम यहाँ आते हैं तो आप देख सकते हैं पूरी सिटी ऐसे उन्होंने बनाई है और यहाँ एक स्टैचू भी है। तो सबसे पहले हम स्टैचू के जगह पर जाते हैं तो आप देख सकते हो बहुत ही बड़ा यार ये स्टैचू उन्होंने बनाया है। तो ये प्लेयर किक कर रहा है फुटबॉल को और बाकी ये सिटी भी है यहाँ, आप देख सकते हो। तो ये सिटी को मैं थोड़ा एक्सप्लोर करके आपको दिखाता हूँ। तो हम जैसे यहाँ आ जाएंगे क्वारी के जगह पर तो ये हमें सिटी दिखाई देगी और यहाँ ऐसे ये बना हुआ है। अगर हम यहाँ जाते हैं तो यहाँ से हम ऊपर चले जाएंगे और हम फुटबॉल बन जाएंगे। तो आप देख सकते हो हम अभी फुटबॉल बन गए हैं। तो फुटबॉल से हम एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं इसके थ्रू। तो हम थोड़ा सा जाते हैं और यहाँ से हम सिटी भी देख सकते हैं। तो बहुत ही बड़ी सिटी उन्होंने बनाई है और यहाँ लूट भी काफ़ी अच्छी है। और हम ऐसा नहीं है कि इसके ऊपर ही हम चल पाएंगे, हम कहाँ भी इसे लेकर जा सकते हैं क्योंकि ये व्हीकल टाइप जैसा ही आप देख सकते हो। जंप के बटन पर मैं दबा रहा हूँ तो ये जंप भी कर रहा है। तो आप इसे कहाँ भी लेकर जा सकते हो। तो ये देखो, और अगर हम एग्जिट पर दबाएंगे तो आप देख सकते हो हम नॉर्मल बन जाएंगे। और ये इसी बैग या फिर ये फुटबॉल हमें कहाँ भी मिल जाएगा, तो अभी हम यूज़ करेंगे। तो ये देखो फिर से हम फुटबॉल बन गए हैं। तो इस मोड के अंदर हम ऐसे फुटबॉल या फिर ये फुटबॉल व्हीकल हम चला सकते हैं। फिर नेक्स्ट हमें बूट्स मिलेंगे। अगर हम इन बूट्स को पहनते हैं तो आप देख सकते हैं हम तेज़ी से भाग सकते हैं। तो आपको मैं फिर से दिखाता भी हूँ, ये देखो। तो इसका थोड़ा सा कूल डाउन टाइम भी होता है, चार सेकंड के बाद फिर से आप इसे यूज़ कर पाओगे। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपकी स्पीड बढ़ जाएगी। आप देख सकते हो क्या ही तेज़ भाग रहा है प्लेयर। तो ये फुटबॉल बूट्स है, तो ये भी आपको इस मोड के अंदर देखने को मिलने वाले हैं। फिर बाद में दोस्तों आप फुटबॉल से किसी एनिमी को कुचल भी सकते हो क्योंकि ये व्हीकल टाइप है। आप देख सकते हो मुझे किल मिल गया है। और फिर एक दोस्तों एयर ड्रॉप भी है फुटबॉल का, तो ये रहा। तो ये नॉर्मल फुटबॉल व्हीकल से अलग दिखता है, रेड वाइट कॉम्बिनेशन में है। और इसके पास जाओगे तो आपको ऐसी लूट मिल जाएगी और अगर आप इसे मारोगे तो ये दूर भी जाता है, आप देख सकते हो। और उसी के साथ दोस्तों लिविक आफ्टर मैट के अंदर उन्होंने थोड़े से इंप्रूवमेंट्स कर दिए हैं, जैसे कि उन्होंने शॉप टोकन्स का थोड़ा सा कम कर दिया है रिकॉल के लिए। और बाकी आप ये बंकर्स देख सकते हो तो इसके अंदर भी थोड़े से उन्होंने इंप्रूवमेंट्स कर दिए हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें 2.3 update में देखने को मिलने वाली है। तो ये 2.3 का अपडेट BGMI और PUBG मोबाइल के अंदर कब आने वाला है तो इसके बारे में आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले हम PUBG मोबाइल से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि नया अपडेट सबसे पहले PUBG मोबाइल में ही आता है, फिर उसके बाद BGMI में आता है। तो PUBG मोबाइल के ग्लोबल वर्जन में ये 2.3 का अपडेट 14 तारीख से हमें देखने को मिलने वाला है। तो 14 नवंबर से लेकर 16 नवंबर तक हमें ये नया अपडेट देखने को मिल जाएगा प्ले स्टोर, ऐप स्टोर और उनके ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। फिर नेक्स्ट आता है PUBG मोबाइल वियतनाम। तो वियतनाम वर्जन में ये अपडेट 14 नवंबर को देखने को मिलने वाला है। फिर नेक्स्ट आता है PUBG मोबाइल कोरिया वर्जन। तो कोरिया वर्जन के अंदर ये अपडेट 15 नवंबर को देखने को मिलेगा। और फिर लास्ट आता है BGMI। तो PUBG मोबाइल के सारे वेरिएंट्स के अंदर जब 2.3 का अपडेट आ जाएगा, फिर उसके बाद BGMI के अंदर अपडेट आ जाता है। तो ये एक्सपेक्टेड है कि BGMI के अंदर ये अपडेट 18 नवंबर या फिर उसके आगे हमें देखने को मिल सकता है। पर एक मेन सवाल ये आता है कि क्या हमें BGMI के अंदर 2.3 का अपडेट देखने को मिलेगा या नहीं, क्योंकि आप सभी को पता है कि BGMI टेम्परेरी बैन है इंडिया के अंदर और प्ले स्टोर और ऐप स्टोर पर अभी भी वापस नहीं आया है। तो क्या हमें ये नया अपडेट देखने को मिलेगा या नहीं? और अगर हम इन गेम में देखते हैं तो इन्होंने बहुत सारे नए चेंजेस फिर से कर दिए हैं दोस्तों। अगर आप क्रेट्स के अंदर जाते हो तो क्रेट्स का टाइम इन्होंने फिर से बढ़ा दिया है। आप देख सकते हो अभी अगर हम यहाँ देखेंगे तो यहाँ नीचे हमें एक दो मतलब एक फरवरी तक उन्होंने टाइमिंग बढ़ा दिया है, मतलब तीन मंथ सीधा आगे उन्होंने कर दिया है। और बाकी अगर आप साइकिल थ्री सीजन सेवन पर जाओगे तब ये सीजन जो अभी फिलहाल में चल रहा है साइकिल थ्री सीजन सेवन, तो ये 19 नवंबर को खत्म होने वाले, उसके बाद नया सीजन हमें देखने को मिलेगा। तो ये अभी भी उन्होंने चेंज नहीं किया है, तो ऐसे लग रहा है कि हमें नया अपडेट देखने को मिल सकता है अगर BGMI अनबैन हो जाए। पर ये कंफर्म नहीं है दोस्तों, क्योंकि साइकिल थ्री में अगर आप जाते हो तो अभी आप फिलहाल में देखोगे तो इन्होंने फिर से यहाँ साइकिल थ्री सीजन नाइन जो हमें दिखाई दे रहा था कुछ दिन पहले, तो अभी इन्होंने साइकिल थ्री सीजन सेवन कर दिया है। तो शायद ऐसे लग रहा है कि शायद BGMI के अंदर 2.3 का अपडेट इस बार भी वो स्किप करने वाले हैं। तो देखते हैं क्राफ्टन क्या करता है। अगर वो स्किप कर देगा तो दोस्तों ये गेम पूरा डेड हो जाएगा, क्योंकि अभी फिलहाल में मैं खुद ये गेम नहीं खेल रहा और आप भी मुझे पता है ज़्यादा नहीं खेलते होंगे। पर अगर ये अपडेट अभी नहीं आता है तो फिर मुझे दोस्तों ऐसा लग रहा है कि ये अपडेट कंफर्म जनवरी में देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे लीक से हमें ऐसे पता चला है कि BGMI का कमबैक होने वाला है जनवरी के अंदर। उसी के वजह से दोस्तों अभी ये नेक्स्ट सीजन जो कि होने वाला था साइकिल थ्री सीजन नाइन, वो भी स्किप करके अभी वो साइकिल थ्री सीजन सेवन ही करेंगे और फिर हमें जनवरी के अंदर वो नया अपडेट देंगे। तो देखते हैं क्या होता है गाइस। तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल भी ऑल पर सेट कर दे। मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you, bye bye, thanks for watching.